हिंदुस्तान के दुश्मनों का पाकिस्तान में खात्मा पाकिस्तान में बेमौत मर रहे आतंक क्या का हिंदुस्तान के दुश्मनों की पाकिस्तान में आफत आई हुई है आतंक के आखा अपनी जान बचाने के लिए भागते फिर रहे हैं अपनी जान की भीक मांग रहे हैं लेकिन उनके अपने कर्मों की सजा मिलनी शुरू हो गई है पाकिस्तान में सड़क चलते आतंगवादियों का मर्डर हो रहा है बाइक पर आ रहें बदमाश आतंगवादियों को गोलियों से चल्ली कर रहे हैं नवंबर के महीने में अब तक लशकर के तीन और जैश के एक आतंगवादी की मौत हो चुकी है कल पाकिस्तान के स्याल कोट रिलाके के खोखन चौक पर बदमाशों ने आतंकवादी संग्ठन लशकर के दो आतंकवादियों मुहम्मद निजामिल और उसके साथी नेमुर रह्मान की गोली मार कर हत्या कर दी इस गोली बारी में आतंगवादियों का तीसरा साथी गंभीर रूप से घायल हो गया पाकिस्तान के स्याल कोट में हुई इजवारदात का एक सीसी टीवी फुटेज भी सामने आया बताये गया कि फुटेज में जो कार दिख रही है आतंगवादि उसी कार में मौजूद थे और मोटर साइकल पर आये बदमाशों न उन पर गोलियों की बरसाथ कर दी इस फारिंग को दोरान कार के बाहर एक आतंगवादी गिर गया फारिंग के फॉरन बाद हमलावर मोटर साइकल पर बैट कर वहाँ से फरार हो गए ठीक इसी तरह एक रोग पहले कराची में अग्यात हमलावरों ने मौलाना तारिक रहीम की गोली मार कर हत्या कर दी थी मौलाना तारिक रहीम जैशे मौंबद चीफ मौलाना मसूद अजहर का करीबी था इस पर पुलवामा हमले की प्लैनिंग का आरोब भी था बताये जा रहा है कि मौलाना तारिक की हत्या उस वक्त हुई जब वो भारत विरोधी एक रैली में इससा लेने के लिए जा रहा था इसी दोरान कराची में अज्यात हमलावरों ने मौलाना तारिक पर गोलियों की बरसात कर दी तारिक पाकिस्तान का एक मशूहर मौलाना था जिसे सुनने के लिए हजारों की संख्या में भीडु मरती थी मौलाना पर अचानक गोलिया चली और इसने मौके पर ही दम तोर दिया मौलाना तारिक जिस सभा में शामिल होने के लिए जा रहा था वो कराची के औरंगी टाउन में आयजित की गई थी पाकिस्तान की पुलिस इस मामले को टारगेट किलिंग से जोड़ कर देख रही है पिछले कुछ समय से पाकिस्तान में आतंक वादियों की हत्याओं का सिलसला यूही जारी है पिछले दुप लशकर यूद तयवा के आतंकी अकरम खान और अकरम गाजी को खैबर पक्तूनख़ा के बाज़ूर में धेर कर दिया गयाथ पिछले महीने यानी अक्टूबर में आतंकी शाहिद लतीफ की हत्याओं पाकिस्तान में कर दी गई थी इसके पहले सितंबर के महीने में लशकर के टॉब कमांडर रियाज अहमल और अबू कासिम की हत्या हुई थी इसी साल फरवरी में हिजबुल के आतंकी वशीर अहमत पीर और इम्तियाज आलम की हत्या की गई थी मार्ट के महीने में भारत में Most Wanted आतंकियों की लिस्ट में शामिल स्यीद नूर शालोबार की भी खैवर पक्तून खवा में हत्या कर दी गई थी मतलब पाकिस्तान में भारत की दुश्मनों को लगातार मौत के घाट उतारा जा रहा है लशकर के आतंकी अक्रम गाजी की हत्या के बाद चैशे मुहम्मत के आतंकी मौलाना तारिक रहीम उल्ला की हत्या और उसके बाद लशकर के दो और आतंकियों की हत्या के बाद भारत के दुश्मन आतंकवादी पाकिस्तान में भी सदमे में